बड़े बुजुर्गों का कहना है कि बड़े लोगों के विचारों से सीखिए, तब जाकर के आप अपने जीवन में कुछ अच्छा करेंगे। लेकिन rahulgandhi जो हैं वह कितना भी बड़े हो जाएं, narendramodi जी की ही कॉपी करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, आपको बताएं कि सिर्फ कॉपी करते हैं, उनके विचारों की कॉपी नहीं करते हैं। यही सबसे शर्म की बात है। rahulgandhi ने narendramodi जी को देख करके दाढ़ी तो लंबे रख लिए, लेकिन गंभीरता अपने अंदर नहीं लाया। कहीं भी सम्मेलन में जाते हैं तो मजाक का पात्र बन जाते हैं। आज आपको बता दूं कि narendramodi जी विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता बन चुके हैं। एक बार फिर से विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता बनने का उपाधि narendramodi जी को मिल चुका है। आपको यह भी बता दूं कि ग्लोबल लीडर अप्रूवल सर्वे में narendramodi जी को विश्व का सबसे बड़ा नेता मान लिया गया है। यह हमारे लिए गर्व की बात है, पूरे देश के लिए गर्व की बात है। भारत जोड़ो यात्रा के पीछे की कहानी क्या है, जरा यह भी समझते जाइए। जब इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने rahulgandhi को, सोनिया गांधी को नेशनल हेराल्ड मामले में पूछताछ के लिए बुलाया था तो प्रियंका गांधी ने बाहर ड्रामा करना शुरू कर दिया था। पुलिस ने मारपीट के, धक्के मार के प्रियंका गांधी को हटाया भी था। डर के मारे पूरी कांग्रेस जो है वह एकजुट हो गई। तो इस पर अब नया तरकीब सोची rahulgandhi ने कि नेशनल हेराल्ड मामले में अगर बचना है, ये उनको भी पता था कि हमें गिरफ्तार कर लिया जाएगा, इसलिए rahulgandhi ने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की अपने आप को बचाने के लिए। अब दोस्तों, ये भी मैं आपको बता दूं कि ऐसे ही rahulgandhi कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। सुबह जब वह उठते हैं तो उनको पता नहीं होता कि दिन भर मुझे क्या करना है। रात को जब सोने जाते हैं तो अचानक उनको अगर सपने में दिख जाए कि मुझे विश्व यात्रा करना है तो वह विश्व यात्रा भी कर सकते हैं। इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। तो rahulgandhi के मन में जो आता है वह करते हैं, जो उनके दिमाग में चलता है वह बोलते हैं। यह नहीं सोचते कि इससे हमारी भारत देश में क्या छवि बनेगी, लेकिन फिर भी वह अपनी इज्जत की परवाह किए बिना कुछ भी बयान देते हैं और मजाक का पात्र बन जाते हैं। अब ऐसे में rahulgandhi की स्थिति और परिस्थिति दोनों खराब हो चुकी है। वो क्या देश के प्रधानमंत्री बनेंगे?